नमस्कार दोस्तों, welcome to ridaan's mom Garden. तो दोस्तों, एक प्लांट को हेल्दी बनाने के लिए दो चीज़ की ज़रूरत होती है, एक प्रॉपर न्यूट्रिएंट और पेस्ट या फंगल अटैक से अपने प्लांट्स को अगर आप बचा पाएंगे तो आपके प्लांट्स सालों साल आपके Garden में रहेंगे, Garden की शोभा बढ़ाएंगे। तो दोस्तों, इसके लिए ये ज़रूरी नहीं है कि आपको कंपोस्ट खरीदना पड़े, महंगे खाद खरीदना पड़े, केमिकल्स वगैरह खरीदना पड़े, ये कोई ज़रूरी नहीं है। आपके किचन से ही वेस्ट निकलता है जो कि हम ऐसे डस्टबिन में फेंक देते हैं, उससे भी आप अच्छे से प्लांट्स को न्यूट्रिएंट प्रोवाइड कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए मैं आपको बताती हूँ कौन-कौन सा मैंने वेस्ट कलेक्ट किया है। ये है ऑरेंज पील, ये भी प्लांट्स के लिए बहुत अच्छा होता है। ये ऑनियन पील, ये अंडे का छिलका है, बनाना पील और ये चाय पत्ती। तो दोस्तों, ये सब यूज़ करने के बाद हम लोग फेंक देते हैं। संत-, संतरा खा लिया, छिलका हम डस्टबिन में डाल देते हैं, ऑनियन ऐसे ही सब। तो ये सब वेस्ट है जो हमारे किसी काम का नहीं है, लेकिन ये प्लांट्स के लिए अमृत होता है। इसमें अगर आपको थोड़ी सी जानकारी है कि कैसे हम इसे प्लांट को दें तो आपका प्लांट्स बहुत ही हेल्दी और बहुत अच्छे से ग्रोथ होगी। और दोस्तों, जो मेरे पुराने व्यूवर्स हैं वो तो जानते ही हैं कि मैं केमिकल्स बिल्कुल प्लांट में यूज़ नहीं करती, मैं कभी ख़रीद के भी नहीं लाती हूँ केमिकल्स। जितने भी किचन से वेस्ट निकले होते हैं वही सबसे मैं अपने प्लांट्स को प्रॉपर न्यूट्रिएंट देती हूँ। और देखिए दोस्तों, ये कितने प्रॉपरली ये और कितने हेल्दी है प्लांट्स। मेरे सारे प्लांट्स ऐसे ही हेल्दी है और मैं कोई इसमें पैसा खर्च नहीं करती हूँ। जो किचन में वेस्ट है उसी से मैं प्लांट को प्रोवाइड करती हूँ सारे nutrients. इसमें बहुत सारे nutrients अवेलेबल होते हैं। तो दोस्तों, मैं वन बाय वन बताती हूँ आपको कि कौन सी चीज़ में क्या-क्या होता है। तो दोस्तों, पहले मैं ये कहूँगी कि आप अपने घर में एक ऐसा कोना सेलेक्ट कर लीजिए जहाँ पे आप ज़्यादा उस कोने को यूज़ नहीं करते। तो वैसा कोई, कोई भी जगह होता है किचन में, तो आप एक ऐसा सेलेक्ट कर लीजिए। और कुछ वेस्ट कंटेनर, ये सब मिठाई के ही कंटेनर है जो मिठाई हमने खा लिया और किसी काम का नहीं वो फेंक देते हैं। तो इस टाइप का आप कंटेनर वगैरह कलेक्ट कर लीजिए और उस कोने में रख लीजिए। और जैसे आपने संतरा खाया उसका छिलका आप इसमें डाल दीजिए, ऑनियन का ऐसे सब्जी बना रहे हैं ऑनियन पील जो है उसको डाल दीजिए। इसी तरीके से ये कलेक्ट कर लीजिए। ये मैंने एक हफ्ते में कलेक्ट किया हुआ है। तो इस तरीके से आप कलेक्ट कर लेंगे और ज़्यादा आपको कोई चीज़ की ज़रूरत नहीं है। कलेक्ट कर लीजिए और इसमें पानी डाल दीजिए। अगर बरसात का पानी अवेलेबल है तो वो डालिए, वो बेस्ट है। अगर नहीं है तो नॉर्मल टैप वाटर भी आप यूज़ कर सकते हैं। ये पानी में डाल दीजिए संतरे का छिलका। चार से पाँच दिन तक आप ऐसे ढक्कन बंद करके एयर टाइट कंटेनर में रख दीजिए। इसमें धूप ना पड़े ऐसी जगह में रख दीजिए। ये ऑरेंज पील, बनाना पील और ये ओनियन पील, ये तीनों को ऐसे रख दीजिए। और दोस्तों नाइन्टी परसेंट लोगों का शौक़ होता है चाय पीते ही हैं उन, तो ये जो चाय पत्ती है वो हम ऐसे फेंक देते हैं। तो आप इसको बहुत अच्छे से वॉश कर लीजिए और उसको एक आप ये पॉली बैग जो मिलता है कॉटन वाला उसमें रखिए, क्योंकि अगर आप पॉलीथीन में रखेंगे तो इसमें पेस्ट अटैक कर सकता है, ये सड़ सकता है। तो आप वो कॉटन वाला जो पॉली बैग मिलता है उसमें रखिए ताकि उसमें एरिएशन अच्छे से हो और ये आपका सड़े ना। तो इस तरीके से आप कलेक्ट कर लीजिए। और चाय में अगर आप शक्कर यूज़ करते हैं तो अच्छे से वॉश कर लीजिएगा, वॉश करके इसको रख लीजिए और धूप में सुखा दीजिए। और ये अंडे का छिलका है, आ, ये आप वॉश कर लीजिए अच्छे से। और उसके बाद में ये मेरा पेपर पेपर का ये पॉट है, पेपर कंटेनर है, तो इसमें मैंने इसलिए रखा है ताकि ये एरिएशन होता रहे और इसमें कोई फंगल अटैक ना हो। तो इस तरीके से आप कंटेनर सेलेक्ट कर लीजिए। तो दोस्तों ये ओनियन पील है, मैंने इसको पानी में करके पाँच दिन रखा हुआ था और ये कैप लगा दिया था और इसको ऐसे ही मैंने रख दिया था। और कभी टाइम मिले दिन में एक बार इसको आ, किसी चम्मच से या किससे आप इसको हिला दीजिए, वो पानी और ये प्याज ऊपर नीचे हो जाए। तो दोस्तों ओनियन में जो है पोटेशियम भरपूर मात्रा में मिलता है। पोटेशियम, कैल्शियम, फास्फोरस, मैंगनीज और सल्फर बहुत ज़्यादा मात्रा में ओनियन में रहता है और ये सब हमारे प्लांट्स के लिए बहुत ज़रूरी है। और दोस्तों ये सब फोटोसिंथेसिस में बहुत काम आता है। और ये एक सेल है, एक सेल ये organic organic source of calcium है। इसमें आप इसको ऐसे क्रश करके या आप पीस के भी आप कर सकते हैं। मैंने वीडियो बनाया हुआ है एक सेल को कैसे प्लांट्स में यूज़ करें, तो वो चाहे तो आप देख सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी। तो आप ये यूज़ कर सकते हैं, इसमें कैल्शियम बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है, तो आप एक सेल यूज़ कर सकते हैं। और ये बनाना पील है, बनाना पील पे भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, तो आप वो भी चेक कर सकते हैं, प्रॉपरली उसमें डिटेल में मैंने बताया हुआ है। तो बनाना में दोस्तों पोटेशियम होता है और पोटेशियम प्लांट्स के ग्रोथ के लिए बहुत ज़रूरी होता है। और सभी प्लांट्स को एनपीके की ज़रूरत होती है। बहुत सारे लोग हैं मार्केट से एनपीके ख़रीद के लाते हैं और वो लगाते हैं, लेकिन दोस्तों मैं मार्केट से कुछ भी नहीं ख़रीदती हूँ, घर में जो वेस्ट है उसी से मैं बनाती हूँ। और ये टी लीव्स है, ये भी बहुत अच्छा सोर्स होता है एनपीके का। इसमें नाइट्रोजन 4.4% रहता है, फॉस्फोरस 0.24% और पोटेशियम 0.25% इसमें पोटेशियम होता है। तो ये सब प्लांट्स के लिए बहुत हेल्दी होता है और प्लांट्स अपने ग्रोथ के लिए ये सब यूज़ करते हैं।
और ये ऑरेंज पील है। दोस्तों, सोइल का पीएच बैलेंस करने के लिए ये ऑरेंज पील बहुत काम आता है। इसके जितने भी ये लिक्विड निकलते हैं, इसको, इससे जो है सोइल का पीएच बैलेंस रहता है और इसमें भरपूर मात्रा में नाइट्रोजन होता है और कई मिनरल्स इसमें अवेलेबल होते हैं, तो प्लांट्स बहुत अच्छे से यूज़ कर लेते हैं। और ये जो हम फेंक ही देते हैं, लेकिन ये हम इस तरीके से प्लांट्स में यूज़ करेंगे तो इन्वायरमेंट के लिए भी अच्छा है। जो गंदगी आजकल चारों तरफ गंदगी फैल रही है, उसके लिए भी थोड़ा सा इन्वायरमेंट को हम एक अलग तरीके से हेल्प कर सकते हैं क्लीन। और दोस्तों, ये जो पानी है, आप इसको आधा एक हिस्सा ये लिक्विड और एक हिस्सा आप टैप वाटर मिक्स करके आप अपने प्लांट्स को दे दीजिए। ये बहुत अच्छे से ये ग्रोथ होता है इससे। और जो ये बचा हुआ छिलका है, इससे आप कंपोस्ट बना सकते हैं। और इस तरीके से हम अपने घर में रखे हुए वेस्ट से जो फेंकना है, क्योंकि मोस्टली सभी सभी के घर में जो वेस्ट निकलता है सेवेंटी परसेंट ये किचन वेस्ट ही निकलता है और थर्टी परसेंट ही है पेपर वगैरह, प्लास्टिक वगैरह होता है, लेकिन सेवेंटी परसेंट किचन वेस्ट ही होता है। तो वो सेवेंटी परसेंट हम यूज़ कर सकते हैं अपने प्लांट्स में। और दोस्तों, नाइट्रोजन से ग्रोथ होता है प्लांट्स में, बहुत अच्छा ग्रोथ होता है। ग्रोथ के लिए नाइट्रोजन ज़रूरी है और फास्फोरस फल और फूल के लिए ज़रूरी है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि प्लांट्स में बर्ड तो आ रहे हैं, जैसे फ्रूट्स वगैरह, वेजिटेबल वगैरह में बर्ड्स आते हैं, लेकिन वो गिर जाते हैं। तो उसके लिए दोस्तों पोटेशियम ज़रूरी होता है। तो आप फास्फोरस, पोटेशियम ये सब ज़रूरी होता है। तो ये सब आप अगर अपने प्लांट्स को प्रोवाइड कराएंगे तो बहुत अच्छे से ग्रोथ होगी और पोटेशियम से हेल, हेल्दी होते हैं प्लांट और इसका रूट स्ट्रक्चर भी बहुत अच्छे से रूट स्ट्रक्चर डेवलप होता है। तो घर में रखे हुए वेस्ट से ही हम अपने प्लांट्स के लिए बहुत बेहतरीन न्यूट्रिएंट बना सकते हैं। और पेस्ट वगैरह अटैक करे तो आप नीम ऑयल स्प्रे कीजिए, उसमें केमिकल्स बिल्कुल नहीं होता है। और अगर आप फ्रूट्स वेजिटेबल वगैरह ग्रो करते हैं तो उसमें आप नीम ऑयल स्प्रे करें तो पेस्ट वगैरह से भी आपका प्लांट्स बच जाता है, प्लस केमिकल्स भी आप नहीं कंज्यूम करेंगे। तो इस तरीके से हम घर में रखे हुए वेस्ट से ही बहुत अच्छे से प्लांट की ग्रोथ में यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, आशा करती हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। और न्यू व्यूवर्स प्लीज़ मेरे चैनल को बेल।